खबर बिहार के मोतिहारी जिले से है जहां कई दिनों से हो रही लगातार बारिश और बाड़ से लोग परिशान है महीं बाड़ प्रभावित पीडोतों से मिलने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव सडक मार्क से मोतिहारी पहुचे इस दोरान नेता प्रतिपक्ष ने सुगौली के बंचरिया प्रखन के चैलाहा और जख्या में बाढ़ पीर्टों से मुलाकात की और उनका दर्ट जाना तेजस्वी आदव ने इस दोरान ग्रामीडों को चूड़ा और गुड़ बाटा साथ ही गरीबों को कुछ पैसे भी दिये वही तेजस्वी आदव ने बिहार के मुक्य मंत्री पर निशाना सातेवे कहा कि 136 दिन हो गए, बिहार के मुक्य मंत्री घड से नहीं निकले सिचाई मंत्री का भी अब तक कुछ पता नहीं है बिहार की जनता एक तरफ करोना से मर रही है, दूसरे तरफ जनता बाढ़ और बारिश के पानी से डूब रही है सरकार के पास न विवस्ता है और न आगे की कोई तैयारी 136 दिन हो गया है लेकिन वो नहीं निकले सिचाई मंत्री भी नहीं नजर आए तो आप देखेगा बिहार में हाहा कार मचा है बाढ़ पीरितों के लिए रहने के लिए नहीं है इलाज के लिए नहीं है खाने पीने के लिए नहीं है कि प्राहिमाम जन्ता कर रिए ए मर री है और इनको सरकार पूछने का काम ने कर रही है और पूरा उत्तर बिहार जो है बार के चपेट में खास तौर पे जो चंपारन का इलाका है यहां गंडक नदी वगरा कहर मचा के रखी वी है इसको देखे जो है लोगों का जान मान का न सोई है वह जादा जादा चालू करना चाहिए लगभग उत्तर विहार में 14 जिले जो है वो चपेट में और लगभग हजार के आसपश पंचायत जो है वो चपेट में तो हम लोग लगतार यही कहते रहें कि संख्या जो है आपको 40 चालीस लाख अबादी जो है प्रभावित हुई है चालीस लाख और सरकार का इंतजाम केवल 26,000 लोगों का ही रुकवाने का है इसको तो और बढ़ाना चाहिए इसलिए हम लोग आए हैं जायजा लिये हैं चंपारण चैबेतिया का इलाका हो आपका मोतिहारी का इलाका हो सौफीस दी प्लेस्मेंट के साथ हम देंगे आपको मौका लाइफ 24 मीडिया इंसिट्यूट एडमिशन ओपन रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें 9560464170 9560464170